हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका होम TUITION चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि दिल्ली पुलिस के एग्जाम में बस अब उनतीस तीस दिन का ही टाइम बाकी रह गया है। तो ऐसे में सबसे बड़ी जो समस्या है अभ्यर्थियों के सामने वो है syllabus की। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका syllabus कंप्लीट नहीं हुआ है, बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जिनका syllabus कंप्लीट हो चुका है और वो तैयारी यानी प्रैक्टिस के दौर में जा चुके हैं दोस्तों। तो वो ऐसे अभ्यर्थी जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, जिनका syllabus कंप्लीट हो चुका है, वो आपसे बहुत ज़्यादा आगे हैं दोस्तों। अब ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही है कि इस कम टाइम में कैसे पढ़ा जाए, किस टॉपिक को छोड़ा जाए, किस टॉपिक को पढ़ा जाए, ताकि एग्जाम हॉल में हम ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्मेंस दे सके और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हम यहाँ पे गेन कर सके दोस्तों। क्योंकि आपको पता है दिल्ली पुलिस के एग्जाम में 28 लाख अभ्यर्थी बैठने वाले हैं, तो ऐसे में एक एक नंबर का यहाँ पे महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है दोस्तों। ठीक है, तो सबसे बड़ी बात यह है कि दिल्ली पुलिस के एग्जाम में 15 क्वेश्चन आपके मैथ से आने वाले हैं दोस्तों, और 15 क्वेश्चन में आप ये मान के चलें कि 4 से 5 क्वेश्चन इतने इजी आएंगे, इतने इजी आएंगे कि जिस बच्चे को मैथ का एम नहीं आता वो भी उन क्वेश्चनों को सही करके आएगा दोस्तों। तो हमारी लड़ाई उन 4 से 5 क्वेश्चनों की नहीं है, हमारी लड़ाई है 10 क्वेश्चनों की दोस्तों। जो एक्स्ट्रा 10 से 11 क्वेश्चन आएंगे जो इजी टू मॉडरेट लेवल रहेंगे, उनसे हमारी लड़ाई है दोस्तों। तो यहां पे आपको पता है कि मैथ में ऐसे अगर ओवरऑल देखा जाए तो लगभग 100 से ऊपर टॉपिक हो जाते हैं दोस्तों। हर टॉपिक में सब टॉपिक होते हैं, नंबर सिस्टम में ही बहुत सारे टॉपिक हैं, सिंप्लीफिकेशन में बहुत सारे टॉपिक हैं, लेकिन यहां पे हम एग्जाम को ध्यान में रखते हुए मैं आपको ये जो बेस्ट 8 टॉपिक हैं ये बताने वाला हूं कि अगर आपने 30 दिन में, जो आने वाले 30 दिन का टाइम आपके पास बचा हुआ है, इन 30 में, इस 30 दिनों में ये 8 टॉपिक कर लीजिए, आपके फुल बटा फुल नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता, ये वादा है हमारा दोस्तों। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो आगे जाने से पहले इतना ही कहना चाहूंगा, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया है दोस्तों। ठीक है, तो ये जो 8 टॉपिक है इनको आप ध्यान से देखें वीडियो को मैं जो बताने वाला हूं। ठीक है दोस्तों, 8 टॉपिक मैं आपको यहां पे बताने वाला हूं, 8 टॉपिक्स। ठीक है, बेस्ट रहेंगे आपके। सबसे पहले आता है दोस्तों आपका नंबर सिस्टम। ठीक है, नंबर सिस्टम। अब नंबर सिस्टम का जो टॉपिक है इसमें बहुत सारे सब टॉपिक आते हैं। जैसे सवाल आएगा किसी संख्या को 19 से भाग देने पर इतना शेष बचता है, तो उसी संख्या को 7 से भाग देने पर कितना शेष बचेगा। ठीक है, सबसे बड़ी भिन्न, सबसे छोटी भिन्न, स्क्वायर रूट, किसी संख्या को कितने से या किसी संख्या को निम्न में से किस संख्या से भाग दिया जाए कि भागफल एक पूर्ण वर्ग प्राप्त हो जाए। इस संख्या में कौन सी संख्या जोड़ दी जाए कि जो प्राप्त संख्या है पूर्ण क्यूब संख्या हो या पूर्ण घन संख्या प्राप्त हो जाए दोस्तों। इस प्रकार के जो क्वेश्चन है ना, और बहुत सारी फ्रैक्शन बेस्ड क्वेश्चन भी आएंगे। ठीक है, सीरीज आपकी जो है भिन्न की जो सीरीज होती है एक बटा बीस, एक बटा तीस, एक बटा चालीस, इनका प्लस मिलेगा। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन है आपके नंबर सिस्टम में आएंगे दोस्तों। तो नंबर सिस्टम आपके लिए बहुत ज्यादा मोस्ट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे भाजकता का नियम हम यहाँ पे पढ़ेंगे, संख्याओं के बारे में आपको यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। तो जो संख्याएं हैं, मान लीजिए क्वेश्चन आ जाएगा कि प्रथम सात अभाज्य संख्याओं का औसत बताइए। अब आपको सात अभाज्य संख्या, मान लीजिए आपको सूत्र आता ही नहीं है औसत निकालने का, तो आप कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है कि अभाज्य संख्या मुझे पता है कौन कौन से, आप लिख के किसी ना किसी प्रकार से कर सकते हो। लेकिन आपको अभाज्य संख्या की परिभाषा ही नहीं पता है तो आपको ना तो औसत निकलेगा आपका और ना ही आप सवाल कर पाओगे दोस्तों। इसलिए यहां पे नंबर सिस्टम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे बेसिक रूल हैं जो पूरे मैथ को ही कवर करते हैं दोस्तों। यहां से अगर मान लीजिए नंबर सिस्टम में आपने भाजकता का नियम अच्छे से कर लिया ना दोस्तों, कि कोई संख्या दो से कब भाग जाती है, चार से कब जाती है, तीन से कब जाती है, सात से कब भाग जाती है, तो यही भाजकता का नियम आपके एलसीएम और एचसीएफ में काम आने वाला है। लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक के टोटल सवाल, एक एक सवाल आप भाजकता के नियम से सोल्व कर सकते हैं, बिना सवाल को सोल्व किए डायरेक्ट आंसर पर टिक कर सकते हैं दोस्तों। तो यहां से अकेला टॉपिक नहीं है, इसके संदर्भ में बहुत सारे छोटे छोटे टॉपिक है दोस्तों, ठीक है। और यहां से क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, पूछ लिया जाएगा निम्न में सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है, या पूछ लिया जाएगा किसी संख्या को 27 से भाग देने पर यह शेष बचता है तो उसी संख्या को 9 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा। इस प्रकार के क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे दोस्तों। बात आगे समझ में। तो पहला टॉपिक हमारा नंबर सिस्टम, दूसरा हमारा जो टॉपिक है जो मोस्ट इंपोर्टेंट है वो है सिंप्लीफिकेशन, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन में भी बहुत सारी चीज हम पढ़ते हैं, बोडोमास पढ़ते हैं, लेडर फ्रैक्शन पढ़ते हैं, ठीक है, डेसिमल फ्रैक्शन पढ़ते हैं, फ्रैक्शंस की सीरीज हम पढ़ते हैं। तो बहुत सारे जो वैरायटीज ऑफ क्वेश्चंस हैं वो सिंप्लीफिकेशन में भी हमारे को देखने को मिलते हैं, जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ पे दो टॉपिक, नंबर सिस्टम, सिंप्लीफिकेशन। अब आगे बढ़ते हैं नंबर तीन टॉपिक की ओर, वो है आपका रेशियो, रेशियो एंड प्रोपोर्शनल, ठीक है दोस्तों, अनुपात एवं समानुपात दोस्तों, ठीक है, रेशियो एंड प्रोपोर्शनल। अनुपात और समानुपात दोस्तों ये केवल आपका अकेला टॉपिक नहीं है, ये रेशियो एंड प्रोपोर्शनल तो है ही दोस्तों। एबीसीडी का अनुपात पूछ लिया जाएगा, वेतन पूछ लिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इसमें मिक्सर और एलिगेशन के क्वेश्चन भी हम इन्हीं में आपको कवर करना है, क्योंकि आपको पता है रेशियो एंड प्रोपोर्शनल का ही भाग है मिक्सर, जो रेशियो बेस्ड मिक्सर होता है, ठीक है दोस्तों। तो आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शनल मस्ट भी करके जाना है। यहाँ पे कॉइन्स आ सकते हैं कि एक व्यक्ति के पास कुल राशि दो सौ अस्सी रुपए की है, उसके पास एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, तो बताइए पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी। इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं, या पूछ लिया जाएगा ए अनुपात बी बराबर इतना है, बी अनुपात सी बराबर इतना है, तो बताइए ए बी सी का अनुपात कितना होगा। वेतन पूछ लिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। मिश्रण कि भूमि में जल इतना है, स्थल इतना है, तो भूमि का अनुपात इतना है। इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं वो रेशियो से ही आते हैं, ठीक है। सत्ताईस लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात चार अनुपात तीन है, तो बताइए इसमें कितना पानी और मिलाया जाए कि अनुपात चार अनुपात छह हो जाए। इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं ये आपके रेशियो एंड प्रोपोर्शनल से आएंगे और क्वेश्चन डेफिनेटली यहां से पूछे जाएंगे दोस्तों। नंबर चार जो हमारा टॉपिक हो जाता है वो है, आपको पता है, परसेंटेज। ठीक है, क्योंकि परसेंटेज तो पूरे अर्थमेटिक की जान है। वो कैसे है दोस्तों, अकेले परसेंटेज से ही आपका एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चुनाव संबंधित क्वेश्चन है, आपके परीक्षा संबंधित, एक परीक्षा में सत्तर परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में पास होते हैं, अस्सी परसेंट गणित में पास होते हैं, बीस परसेंट दोनों में फेल हो जाते हैं। ठीक है, मिक्सर पूछा जा सकता है। ठीक है, सत्तर लीटर के मिश्रण में बीस परसेंट पानी है, कितना पानी और मिलाएं कि पानी का प्रतिशत चालीस प्रतिशत हो जाए। इस प्रकार के जो क्वेश्चन है, अकेला परसेंटेज ही एक बहुत बड़ा टॉपिक हो जाता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। किसी चीनी का मूल्य बीस परसेंट कम होने से कोई व्यक्ति सौ रुपए में दो किलो चीनी ज्यादा खरीद पा रहा है, तो प्राचीन भाव क्या है, वर्तमान भाव क्या है, इस प्रकार के जो क्वेश्चन है वो परसेंटेज बेस ही होते हैं दोस्तों। ठीक है, और अकेले परसेंटेज आप कवर कर लेंगे अच्छे तरीके से तो आपका प्रॉफिट लॉस और आपका जो डिस्काउंट है बट्टा पूछा जाएगा दस परसेंट और बीस परसेंट और तीस परसेंट की सम, जो तीन क्रमागत बट्टे हैं इनका समतुल्य बट्टा बताइए। तो अगर आपने परसेंटेज पढ़ रखा होगा तो आप बट्टा आराम से निकाल सकते हो, लेकिन परसेंटेज का ज्ञान ही नहीं है तो आपसे ना तो परसेंटेज सोल्व होगा, ना प्रॉफिट लॉस सोल्व होगा, ना ही डिस्काउंट सोल्व होगा और ना ही चक्रवृद्धि ब्याज सोल्व होगा। बात आ रही समझ में? तो परसेंटेज और दूसरी चीज, इसी परसेंटेज के आधार पे आप समय और कार्य में क्षमता आधारित क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ए की क्षमता बी से पचास प्रतिशत ज्यादा है तो ए इतने दिन में इस काम को करता है तो बी कितने दिन में करेगा दोस्तों। बात आ रही समझ में? इसी प्रकार रेशियो, जो रेशियो आपका टॉपिक मैंने बताया है दोस्तों, आप जब टाइम एंड डिस्टेंस में जाएंगे, समय और दूरी में जाएंगे, रेल संबंधित क्वेश्चन या जो क्वेश्चन आते हैं समय और दूरी के, उनमें उस पूरे के पूरे टॉपिक को हम रेशियो एंड प्रोपोर्शनल से कर सकते हैं। बात आ गई समझ में? इसलिए ये जो चार टॉपिक है ना दोस्तों, मान के चलिए आपके एग्जाम में इन चार टॉपिक से कम से कम छह क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, कम से कम छह बता रहा हूं मैं, ज्यादा तो आ भी सकते हैं क्योंकि परसेंटेज से हम प्रॉफिट लॉस को भी कवर करेंगे। बात आ रही समझ में? अरे टोटल पंद्रह क्वेश्चन आने वाले हैं, अगर एक टॉपिक से एक क्वेश्चन भी एग्जामिनर उठाए तो पंद्रह क्वेश्चन, मात्र पंद्रह क्वेश्चन आने वाले हैं और टॉपिक है सौ से ज्यादा मैथ में। बात आ रही समझ में? तो जो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है वो ये चार है। इसके बाद जो नंबर पांच टॉपिक आता है दोस्तों, वो आता है simple interest and compound interest दोस्तों। जी हां, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज। इस टॉपिक से आपको ये लिख के ले लीजिए, दो क्वेश्चन तो डेफिनेटली आएंगे। एक सवाल तो पूछा जाएगा, कोई धनराशि छह वर्ष में स्वयं की चार गुना हो जाती है तो कितने वर्ष में बारह गुना हो जाएगी। एक क्वेश्चन आपका हो सकता है सिंपल साधारण ब्याज ही पूछ लिया जाए, या साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों का मिक्स पूछ लिया जाए, भाई चार वर्ष का अंतर इतना है साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का, तो मिश्रधन बताइए या मूलधन बताइए। तो दो क्वेश्चन आपको इस टॉपिक से देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। इसके बाद जो हमारा नंबर छह टॉपिक आ जाता है वो आ जाता है आपका टाइम एंड वर्क, ठीक है, समय और कार्य। एक ऐसा टॉपिक है, चाहे कोई भी एग्जाम ले लीजिए, किसी भी वनडे एग्जाम में ऐसा हो ही नहीं सकता कि टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन ना आए दोस्तों, ठीक है। इसके बाद जो नंबर सात टॉपिक हो जाता है आपका वो है टाइम एंड डिस्टेंस, ठीक है दोस्तों। और जो नंबर आठ हमारा टॉपिक है वो आप सभी जानते हैं क्या होगा दोस्तों, मेंसुरेशन, क्षेत्रमिति। और अकेले मेंसुरेशन से आपको दो से तीन क्वेश्चन आपको ओवरऑल पेपर में देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। बात आगे समझ में, तो आप देख पा रहे हैं सिंपल इंटरेस्ट और चक्रवृद्धि ब्याज से दो क्वेश्चन और मेंसुरेशन से दो से तीन क्वेश्चन, यानी लगभग चार से पांच क्वेश्चन आपको इन दो टॉपिक से देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो और समय कार्य से भी क्वेश्चन आएंगे, समय दूरी से भी क्वेश्चन आएंगे। परसेंटेज, अकेला परसेंटेज नहीं है ये, अगर आपने परसेंटेज को आराम से पढ़ा है, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है, तो आप परसेंटेज के साथ साथ प्रॉफिट लॉस को भी आराम से कवर कर रहे होंगे, डिस्काउंट के क्वेश्चन को भी आराम से टिक करके आ रहे होंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहां से ये जो आठ टॉपिक है ना दोस्तों, देखो सबसे बड़ा सवाल ये है कि भाई दिन है हमारे पास तीस, एक तो एसएससी ने वैसे ही हमें टाइम नहीं दिया इस साल भर्ती में, अभी पिछले महीने फॉर्म सबमिट किए हैं और अभी अगले महीने हमारा एग्जाम होने वाला है, यानी लगभग ढाई से तीन महीने का ही टाइम हमारे पास रहा इस परीक्षा को तैयार करने का, ठीक है। और दिल्ली पुलिस एक ऐसी जॉब है जिसमें हर बच्चा जाना चाहता है दोस्तों, तो ऐसे में कंपटीशन सबसे बड़ा टफ यहाँ पे जो स्टेज है वो पहला ही है आपके पास, क्योंकि 28 लाख में से 20 गुना ही पास किए जाएंगे बस, यानी पूरी की पूरी जो भीड़ है वो यहीं से निकलने वाली है। तो ऐसे में सबसे बड़ी चीज हो जाती है कि अपने आप को थोड़ा सा क्वालिफाई किया जाए, इतना स्कोर किया जाए कि ना केवल फिजिकल के लिए जबकि सिलेक्शन के लिए भी नंबर स्कोर यहां पे किए जाएं दोस्तों। तो ये जो टॉपिक मैंने बताए हैं ना दोस्तों, अगर आप कुछ भी नहीं पढ़ पा रहे हो इस तीस दिनों में, आने वाले तीस दिन में, तो केवल ये आठ टॉपिक कवर कर लीजिए, मैं गारंटी देता हूं पंद्रह में से पंद्रह करके आओगे, क्योंकि पंद्रह में से चार या तीन या चार क्वेश्चन तो ऐसे मिलेंगे जो नींद में उठा बच्चा भी उनको कर लेगा, और जो बाकी के दस से ग्यारह क्वेश्चन है वो इन टॉपिक से बाहर नहीं जाएंगे। अगर बाहर जाएगा तो एक आधा सर्ट्स इंडाइसिस से चला जाएगा और एक जाएगा एवरेज से। बात आ गई समझ में। लेकिन अगर आप ये आठ टॉपिक बहुत अच्छे से कर लेंगे तो एवरेज के क्वेश्चन भी बन जाएंगे दोस्तों, क्योंकि average based question number system में भी आते हैं। अभाज्य संख्याओं का औसत है, क्रमागत सम संख्या है, क्रमागत विषम संख्या है, नेचुरल नंबर है, पूर्णांक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन एवरेज में भी आते हैं दोस्तों। बात आ गई समझ में। तो ये जो टॉपिक है ना, ये आपके लिए गांठ बांध लीजिए, ये एक प्रकार से दवाई है आपके लिए।
बात आ रही समझ में? आखिरी तीस दिन की जो दवाई है, मेडिसिन है मैथ के लिए, वो हमने दे दी है आपको। कुछ मत कीजिए, अगर आप अन्य टॉपिक कर पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, कीजिए, ठीक है। लेकिन अगर कोई बच्चा ये कहे कि सर मेरे पास तो समय नहीं है, पता नहीं मैथ पढ़ने का मन भी नहीं करता है क्योंकि प्रेशर बहुत ज्यादा है, कई बार प्रेशर में पढ़ने का मन ही नहीं करता है, तो मैं उनसे कहना चाहूंगा कुछ मत पढ़िए, ये आठ टॉपिक तैयार कर लीजिए। अब आप एक बात बताइए, एक सिंपल सी बात बताइए, ये ऐसे टॉपिक है जिनसे सवाल बनेगा ही बनेगा, चाहे सवाल एक आए या दो आए, वो मैटर नहीं करता। ये आठ टॉपिक ऐसे हैं जिनसे एग्जाम में कम से कम एक क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा दोस्तों। तो अगर आपने केवल इन आठ टॉपिक को अच्छे से तैयार किया तो दोस्तों आठ क्वेश्चन तो आपके ऐसे ही हो गए, आठ क्वेश्चन हो गए। तीन से चार क्वेश्चन आपको इजी लेवल के मिलेंगे, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। सिंपल परसेंटेज पूछ लिया जाएगा, डिस्काउंट पूछ लिया जाएगा, सिंपल एवरेज पूछ लिया जाएगा। तो भाई आठ क्वेश्चन तो ये हो गए और चार क्वेश्चन आपको इजी मिलेंगे बिल्कुल, जिसको मैथ का आता ही नहीं, बिल्कुल बहुत ज्यादा कमजोर है, जिसने जिंदगी में मैथ नहीं पढ़ा, वो भी उन चार पांच क्वेश्चनों को करके आएगा। तो आठ ये चार वे कितने हो गए, बारह, बच गए हैं तीन क्वेश्चन। तो तीन क्वेश्चन आपको पता है डिस्काउंट से पूछा जाएगा, प्रॉफिट लॉस से पूछ लिया जाएगा, एवरेज से पूछ लिया जाएगा, ठीक है, एलसीएम एचसीएफ से पूछ लिया जाएगा। तो जो टॉपिक हम ये कवर कर रहे हैं ना दोस्तों, इनके साथ ही इन्हीं की ही छत्र छाया में जब आप परसेंटेज तैयार करेंगे तो प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट तैयार होगा, जब आप नंबर सिस्टम तैयार करेंगे भाजकता का नियम तैयार होगा, ठीक है, तो भाजकता के नियम से एलसीएम एचसीएफ हम तैयार करेंगे, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन आप तैयार करेंगे यहां से, लेडर फ्रैक्शन, डेसिमल फ्रैक्शन, ठीक है, इसके अलावा रेशन प्रोपोर्शनल, तो अनुपात और समानुपात, इसके साथ हम मिक्सर को भी तैयार करेंगे, मिक्सर और एलिग्रेशन, बात आ रही समझ में, परसेंटेज हो गया, एस I and C आई हो गया, ठीक है, टाइम वर्क हो गया, तो इसी से टाइम एंड वर्क का ही जो कंसेप्ट है वो आपका पाइप एंड सिस्टम में लगता है, नल और होज, तो उससे भी क्वेश्चन आएगा तो वो भी हमारा बन जाएगा। बात आ रही समझ में। टाइम एंड डिस्टेंस को अगर अच्छे से पढ़ा है तो बोट एंड स्ट्रीम भी आपकी बन जाएगी, बस थोड़ा सा अंतर है उसमें, धारा की चाल और ये जो विपरीत, इतना ही है, ठीक है। मेंसुरेशन आपने तैयार कर लिया तो यहां से आपको पता है दो तीन क्वेश्चन तो डेफिनेटली आएंगे दोस्तों, ठीक है। तो जो बेस्ट आठ टॉपिक है वो हमारे ये है, number system, simplification, ration proportional, percentage, S I and C I, time and work, time and distance और मेंसुरेशन। ये आठ टॉपिक तैयार करके ले लीजिए, मैं आपको गारंटी देता हूं तेरह से चौदह क्वेश्चन आप आराम से करके आएंगे अपनी दम पे दोस्तों, ठीक है। रही बात पंद्रह से पंद्रह की, तो अगर आपने इन आठ टॉपिक को ध्यान से किया है ना, तो आप माइक का लाल ऐसा कोई नहीं है जो आपको पंद्रह में से पंद्रह लेने से रोक सके दोस्तों।
ठीक है, क्योंकि चार से पांच क्वेश्चन मान के चलिए कि हर बच्चा करेगा, कंपटीशन आपकी दस क्वेश्चन से है बस। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आप इन आठ टॉपिक्स को कम से कम इनको तैयार करके जाएंगे। आपके पास टाइम है तो आप ज्यादा कर लीजिए, जो एक्स्ट्रा टॉपिक हमने नहीं बताए वो भी कर लीजिए, लेकिन कम से कम आठ टॉपिक को करके जाइए, बस इतना करना चाहता हूं। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी और आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार की वीडियोज के लिए। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, गुड बाय।